नमस्कार दोस्तों मिर्डुक चैनल में आप लोग का स्वागत है दोस्तों आप लोग के लिए एक और बहुत अच्छी खबर है 36 गर में आठी पास वालों के लिए भरती के लिए विज्यापन जारी किया गया है जिसके अंतरगर जिले के 5 विकास खंडों में भरती किया जाएगा तो इन पदों के लिए कौन को नवेदन कर सकते हैं प्रती मावेतन कितना दिया जाएगा आप लोग का चैन कीस परकार से किया जाएगा आप लोग को ऑनलाइन फर्म भनना है या फिर ओफलाइन एक्जाम होगा या फिर सीधी भरती किया जाएगा मैं आप लोगो पूरी डिटेल से जड़ो में इसी के बारे में बताने वाला हूँ दोस्तो अगर आप लोग अभी तक चैनल में ने हैं तो आप लोग अधिक से अधिक सेर किये ताकि ऐसी काम की वीडियो जुरतमन लोगों तक पहुँच सके और इस विग्यापन से सम्मधित अगर आप लोगों के पास कोई भी सुझाव है तो भी आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं विग्यापन जारी के काले जीला सिक्षा दिकारी गरियावन 36 गर्ड के द्वारा जिसके अंतर गर्द गरियावन जीले में पांच विकास खंडों में भृत्य और चौकी दार के विविन्न पदों पर भरती किया जाएगा दोस्तों आप लोग यहां पांच विकास खंड का नाम पढ़ सकते हो जहां भरती किया जाना है गरियावन, छुरा, फिंगेश्वार, मेनपूर और देवोग के इसकूलों में भृत्य और चौकी दार के विविन्न पदों पर भरती किया जाएगा जो भी इक्चू का वेदग इन पदों के लिए अवेदन करना चाहते हैं वो 27 मार्थ 2022 गूगल लिंक के माध्यम से ओनलाइन अवेदन कर सकते हैं और दोस्तों इसी के नीचे पूरा डिटेल दिया गया है आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो यहाँ पर विद्यालाई का नाम दिया गया है जहां भरती किया जाना है सासके उत्कृष्ट अंग्रेजी माध्यम विद्यालाई गरिया बन में भृत्य के टोटल तीन पतपर भरती किया जाएगा और चौकी धार के एक पतपर भरती किया जाएगा वेतन दिया जाएगा प्रती माँ 15,600 रुपे सेक्षडिक योग्यता होना चाहिए आठी पास दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा ये आप लोगों के लिए बहुत ही महत्पूर होने वाला है आप लोग बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा आप लोगों से कोई भी इंपोर्डेंट पॉइंट छुटे ना इस वज़े से मैं आप लोगों को बता रहा हूँ दूसरा इसकूल है सासके उत्रिष्ट अंग्रेजी माध्यम विद्यालाय फिंगेश्वर में भृत्य और चौकीदार के टोटल चार पत पर भरती किया जाएगा दोस्तों आप लोग यहां पर देख सकते हो डिटेल से कौन सोवर के लिए कितने पदों पर भरती किया जाना है वेतन दिया जाएगा 15600 रुपे इसके लिए भी सैक्षिडी क्योग्यता आठी पास मांगा गया है अगर आप लोग आठी पास हो तो इन पदों के लिए अवेदन कर सकते हो तीसरा इसकूल है सासके उत्रिष्ट अंग्रेजी माध्यम विद्यालाय चूरा में में बृत् पर देख सकते हो इसी परकार सासके उत्रिष्ट अंग्रेजी माध्यम विद्यालाय देभोग में बृत्य और चौकीदार के पदों पर भरती किया जाएगा तो दोस्तों यह आप लोग इन पदों के लिए अवेदन करना चाहते हो तो कर सकते हो केवल आठी पास मांगा गय अगर आठी पास हो तो इन पदों के लिए अवेदन कर सकते हो और दोस्तों यह आप लोगों से कोई एक्जाम नहीं लिया जाएगा सिधा मेरिड सूची के अधार पर भरती किया जाएगा यह आप लोग के लिए बहुत अच्छा गुड न्यूज है यहाँ पर आप लोग चैन प्रकरिया के सम्बन में दिषन निर्देश पर सकते हो जो आप लोग के लिए जानना बहुत ही महत्पून है अवेदक अवेदिका को गरिया बन जिले का मूल निवासी होना अनिवार है तो दोस्तों अगर आप लोग इन पदों के लिए अवेदन करना चाते हो तो उस जिस जिले के लिए विज्यापन लिकाला गया है उसी जिले का निवासी होना अनिवार है अवेदन Google Form के माध्यम से online apply आप लोग कर सकते हो और यहां पर अन्य डिटेल दिया गया है आप लोग वीडियो को पॉस्ट करके भी पढ़ सकते हो और दोस्तों जो भी इक्चुक अव कौन कौन से दस्तावेट डोकुमेंट आप लोग को लगेगा यहां पर पूरा डिटेल से बताया गया है आप लोग वीडियो को पॉस्ट करके भी देख सकते हो तो दोस्तों अगर आप लोगों को इसके बारे में और अधिक जानकारी चाहिए तो इस वीडियो के नीचे ड पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो आप लोग अधिक से अधिक सेयर किये ताकि ऐसी काम क्यूड़ जुरतमन लोगों तक पहुंच सके और इस वीडियापन से सम्बंदित अगर आप लोगों के पास कोई भी सवाल है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं वीडिय देखने के लिए धन्यवाद